शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें नीचे की तिजोरी की चाफी भी मंग लेना आप लोग हमें ऐसे भाई देख रहे हैं भाई साब ने तुम तोनों को पूरे घर की जिम्मेदारी दिये और इसकी शुरुवात तिजोरी की चाफी से होनी चाहिए चुकि अब सवाल सिर्फ एक नहीं बल्कि दोनों घरों की जिम्मेदारी को ठाने का है भाई साब ने जो कहा सो कहा इसका मतलब ये नहीं कि हम नेना भावी का हब चीने या नेना भावी और बरुन का दिल दुखा है कोई किसी का दिल नहीं दुखा रहा है हरे हम तो बस तिजोरी की चाबी की बात कर रहे हैं कोई गुना नहीं कर रहे हैं वैसे भी हम भाई साब भी आग भी इच्छा पूरी करने की बात कर रहे हैं वाँ आज एक वसीहत रिष्टों से उपर आगी चाची जी नहीं कीरती तू घलत सोच रही है दीदू हमने सब को सुन लिया तो हमें बेवकूप मत बनाई है पापा जी चले के सब को छोड़ गए पर उनका बेटा उनकी बहू और उनकी बीवी है अभी जिन्दा है तो जाइदाद का सबसे जादा हिस्सा आप दोनों को क्यूं मिले तू सही कह रही है कीरती ऐसा कुछ नहीं होगा और उस पर तुम लोगों का ही हक है मैं वकील से बात कर लेता हूं वसीयत को लेकर हमें कुछ नहीं चाहिए तू फिक्र मत कर कीरती हम सब संभाब लेंगे क्या मिला आपको उसे दुखि करके चली गई ना भाई साब के जाने के बाद आपको पता है ना घर का महोल कितना दुखि चल रहा परेरी समाज नहीं आ रहा कि भाई साब के जमांग में क्या चल आथे कि आसी वसीयत बनाती लेकिन हमें तो समझना पड़ेगा ना कि क्या सोचके उन्होंने वसीत बनाई फैसला चाहे जो भी लिया हो पापाजी ने हम अपना हाख अभे और दीदु को नहीं दे सकते चाहे दीदु कितना भी अच्छा बनने का नाटा कर ले बस्पन से न वो यही करती आई और सब कुछ अपने नाम करवा लेती क्या हुआ किरती? क्या हो गया? आप भी बताईए सही किया है पापाजी ने हमारे साथ बेदभाव नहीं हुआ है अरे प्यार तक बाढ़ दिया पापाजी ने वरुन जी आप इस घर के से बड़े बेटे ने उनके सगे बेटे भी हैं फिर भी उनोंने सारी जिम्मेदारी दीदू और अभे को दे दी साथ परसंड का हिस्सा दे दिया उन्हें क्या कमी रह गई थे आपके जिम्मेदारी में वरुन जी पापाजी की तरफ कि आपको इस लायक भी नहीं समझा मुझे समझने आरा कीर थे तुमारे सवाल का में क्या जवाब पता नहीं उस वक्त उस वक्त पापा क्या सोच रहे थे अभे और दीदू चाहे कुछ भी बोले पर हमें पता है उन्होंने पापा जी को बैलाया फुसलाया ताकि सब कुछ उनके नाम हो जाए और जब पापा जी पापा जी चले जाए तो इस घर पे ना वो लोग राज करें ऐसे तो बड़ा कह रहे है कि हमें तो कुछ भी नहीं चाहिए पर तीजोरी की चाह भी पूछने के लिए ना ऐसे बैठे हुए भरुन जी हम आपको बता रहे हैं खीलती श्रद्धा आवे ताई जी नाश्ता तयार है हम सब आप लोगों का ही इंतजार कर रहे है नहीं बेटा बन नहीं है ताई जी ताउ जी की आखरी इच्चा थी की कि हम सब एक साथ बैठ कर खाना खाये खीर्ती इसमें तुझे भी हमारा साथ देना चाहिए दिख रहे है कि आप लोग कैसे लगे वे पापा जी के आखरी इक्षा पूरी करने हों है कि आप यह अधिए कर से अधिशन अरे सरब आप यहां आए ना आइए हमीय यह है किए मेरे बौस यह ई नबस्ते वरुन की पिताजी के बारे में पता चला आप बहुत दूख हुआ माफ किशे का सर, अभी मैं चुट्टी पे हूँ, तेरवी के बाद ही आप आऊँ मैं समझता हूँ, कुछ दिन परिबार के साथ रहू, बाद में आऊ और आज मेरे हैं आने के वज़े कुछ और है क्यों सर, क्या हो गया अरे, खबराओ माफ, मैं तुम्हें याए खुशकबरी देने के लिए आया हूँ तुम्हारी प्रजेंटेशन क्लाइन को बहुत पसंद आए और हमारे डील भी पक्की होगी इसके साथ सर, ये तो बहुत अच्री बात है सर, आईये प्रीस, बैठिये ना नहीं नहीं, फिर कभी, अच्या नमस्ते हाई, मुझे पूरा यकीम थी, तो जिस भी कंपनी में काम करेगा, इसकी किसमें वदर लेगा हाँ वरुन जी, ताओ जी को भी आपकी हुनर पर हमेशा ही गर्व रहा आए काश आपकी ये बात हम मान सकते वी दिए कि पापाजी को वरुन जी पे गर्व था अगर इतना ही गर्व होता ना, तो उन्हें वो इतना गैर जिम्मेदार नहीं समझते कि अभ्य की हिस्से में लिख देते उनकी सारी जायदात वस्यत वाली बात से आप अंदाजा लगा ही सकती है कि कीरते के दिमाग में अभी क्या भूचाल चल रहा है और उपर से आपने अपना अलग से तेज दिमाग चलाया क्या जरूरती ये सब बोलेगी हम तो सिर्फ भाई साब की इच्छा के बारे में बात करे थे और वैसे भी उनोंने भी मानी लिया था कि इस घर का असली घरा सोना बेटा कौन है तो आप हमने कहें बोल रही है खीरती बस उसे यही कहना चाह रही थी ताउजी बहुत मन से चाहते थे कि उनके जाने के बाद भी पुरा परिवार एक साथ रहे एक साथ खाना खाये दुख में सुख में एक दूशे का साथ दे और ऐसे में ये कड़वार बीच में मतला चाह नाश्ता करते हैं हमें नहीं खाना देखियरती अगर तू नहीं खाएगी तो फिर मैं भी नहीं खाऊंगी तुझे अपनी लिए ना सही लेकिन मेरे लिए जलना होगा दीदो छोड़िये हमें देख बैट बैट आपनों भी आजाये ना खीरती अब ये गुस्साब होजाए और ले खाना क्यों खाये हो आप जो बोलिगी वही होगा यही चाताना चाहती है मैंचु मैं तुको सुझे प्यार से खाना खाने के लिए कह रही हो अच्छा हाँ अब तो आपके बास सुमी ही पड़ेगी ठीक है यह लिए खीरती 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 बस कीरती बस भी करो अतना यह तमाश आना खत्म करो नहीं पीना में पानी कीरती यह क्या बतमीजी है क्या हुआ अब कुछ नहीं अब है सब ठीक है अरे कब तर तुम अमने बहन के तमाशों को चुपाती रहोगी आज तक तुमने कुछ सीखा नहीं है श्रद्दा तनुजा जी पात का पतंगर मत बढ़ेंगे अरे आप हम पे काय भड़त रहें हम तो बढ़ अरे आंटी जी आप शांत हो जाएए ना वरना आपके हाथ का दर्द और बढ़ जाएगा अरे हमें बोलने से अच्छा होगा कि तुम इस कीर्थी को समझा जो जायदात और जिम्मदारी के नाम पे हमारे बेटे भव से चिड़ी बैटी रहती है अरे बॉइसाब तो समझदार थे अरे वो जानते थे कि जब वरुन और कीती के हाथ में पैसे नहीं टिकते हैं तो फिर जिम्मदारी कैसे टिकीगी अरे नौकरी मिली ही नहीं कि बस बेहसाब खर्चा शुरू अरे महंगी कार, महंगे तोफे, महंगी इतीवी अरे तुम लोगों को पता भी है कि भाईसाब को वो इस सब से कितनी परिशानी होती थी तानुचा आप अब पैसाब कैसे सकती वरुन ने जो भी खर्चे किये न सोच समझ कर किये और आप तो ऐसे कह रही है जिसे हमने कभी अभय को अंधा तुन खर्चा करते हुए देखा ही नहीं भाभी अगर अभय खर्च करता है न तो शद्दा उसका हाथ रोकती ऐसी गर समलता है भाभी लेकिन यहां वरुन तो फच करता ही लेकिन कीर्थी उससे दस कदम आगे है अगर इनके हातों में जिम्मेदारी दी जाती न भाभी तो आप न सडकों में भीख मांगती फिरती हाँ अभी अभी बस करे लिए भाभी यह कोई वक्ते इस तरह की बहस करनेगा नहीं, नहीं, बोलने दीजे, नहीं, आज मन की सारी कड़वाहट निकाल दे, हमारे खट्चे तो आपको दिख रहे है जाची, आर्थी के खट्चे नहीं दिखते आपको, दिन भर बाहर घूंगते रहती है, बाहर का खाती है, बाहर का पीती है, बता नहीं कहा जाती है, क्या मत करिये हमें क्या करना जाने किर्थी, फरन तो जो यह क्या हो रहा है इस घर में ताउजी ऐसा बटवारा कभी नहीं जाहते थे मैं ऐसा नहीं होने दे सकती इस लड़ाई को खतम करना ही होगा मुझे कीटी यह क्या तरीका है श्रदा तुमसे प्यार से बात कर रहे है तुम्हें अपने हाथोंते खाना खिला रही हो और तुम क्या हम? हां? क्या हम? दीदू प्यार दिखा दिखा के जबरजस्ती अपनी बात क्या है हमने बोला हमें नहीं खाना खाना वह में जबरजस्ती खाना खिला रही है यह हमेशा नहीं करती तुम्हें अपना हगजद आती जबरजस्ती रही हिए बंद करो तुम्हे अपना तामाशा अरे, अब कंसे तुमको के हँआ ममीभ अचनल भगवाण अचनल अचनल चनल और दमत से नहीं साहः गा रहा है आपर मुश्यारा प्राइब काश्या बश्यान दावका मैं अजी फिर नेचे पहुचे जल दीजा है आप आप सअबर के उट्टी है नेए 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 अटाज़ा जाएगा है अजया नेए श्यादा है में आपकोशिश कीजिए हम हैं यहां पर मम्मी मैं अबे की मदस कर देता, आइए चाजी, आइए अरबसे, आइए अरबसे, अरबसे चली अरबसे की और जाएगा यह अबे तो गाड़े निकालने किया था, उठानी जहाए गाए वारून सोचने का वक्त नहीं है, अब अपनी गाड़ी निकालिये, चलिए जलिकर यह जलिकर इनकी तब्हें बहुत ख्राब होती जारिए, ड़ट बहुत बढ़ गया जी जातू ठीक ठीक हो चाहिगा सब पुछ यह बगवार, इसका तो टायर बंचर, चांशी जी को कैसे? कहीं जाने के ज़ुरूद नहीं है, मैं डॉक्टर डाल में को यहीं लिया है पैशन्ट को तुरांत अंदर लेकर के चलिये ममीची, उपर ही लिए चलते है, ममी को आगे हाथ में बहुत तकलीफ है अरे, ओपर क्यों? आपने अभी तो कहा कि उनको तकलीफ हो रहे है चलिए, डॉक्तर नेचे के खर में देख लेंगे हाँ, महाँ ठीक कह लिए, चले तनुझे जी आई आई आई, चले सम्हाँ सम्हाँ जाए, परदा है यह दर्वाँ नहीं बहुत रही अरभी जाए, ऑज़े आई दोक्तर सम्हाँ जाए, डॉक्तर सम्हाँ जाए, डॉक्तर इन्हें पेंट के लिए निजेक्शन दो, तुरादी यह डॉक्तर डाल्मिया है ना, लंडन्ण वाले इनकी फीस तो बहुत सादा होगी यह डॉक्तर अने के लिए, मम्मी के हाद का दर ठीक ही नहीं हो रहा है मैंने इनकी सारी रिपोर्ट्स देखी है डॉक्तर मार्थू ने इलाज में सला के लिए मुझे सारी रिपोर्ट्स भेजी थी, वो तो बहुत अच्छा हुआ कि मेरा सेमिनार यहां था मेरी टीम यहां चेक कर रही है उसके हिसाब से मैं जल्दी ही इलाज चुरू करूँगा ची डॉक्तर डॉक्तर, प्लीज कुछ भी करके मम्मी जी को आप जल्दी से ठीक कर दीजे काफी दिनों से वो बहुत तकलीफ मैं उनका दर्दब देखा नहीं जा रहा है मैं अपने तरब से पूरी कोशिस करूँगा मिसेज रिपाटी, प्लीज डॉन्ट बरी मैं ऐसे मैं और दर्द हो रहा है, सुभा की करिये सर, हलका सा छूते ही एकदम बर्दाश नहीं हो रहा, लगता है इंटरनल मसल टेर है ठीक है, मैं देखता हूँ यहा दर्द है? यहा दर्द है? यहाँ दर्द है? यहाँ पे? टॉक्टर, जरा साभी छूने में बहुत दर्द हो रहा है हम बिल्बल बर्दाश नहीं करवा रहे है यह ग्रेट 3 इंटरनल मसल टीयर है इसका मतलब यह होता है कि अंदर से वहाँ पूरी तरह से मांस फट चुका है और इसका इलाज ऑपरेशन यह है एक बार X-ray और MRI भी करेंगे तु भी शूर? ठीक है दोक्टर जैसा भी आपको ठीक लगे? इनकी hand injury काफी complicated है इसलिए सेजरी में काफी पैसे लगेंगे पैसो की चिंता हाब मत किजे दोक्टर पैसे में अरेंज कर लोगा आपको कैश लेना हो यह चेक पस मम्मी के इलाज में कोई भी कभी नहीं होनी चाहिए मैं चेक बुक ले आता हूँ डोक्टर, यह आपरेशन कब से स्टार्ट हो सकता है? इसमें देर करना ठीक नहीं है मैं कल ही आपरेशन के तैयरी करता हूँ यदि आप लोगं को अबजिक्शन नहोतो नहीं डोक्टर साब, हमें कोई अतराज नहीं है बस इन्हें जल्दी ठीक कर दीजे इनका दर्द हमसे देखानी जा रहा है डोक्टर साब यह पांच लाग एडवांस आप तयारी शुरू किजे प्लीज ठीक है मैं बाकी की सारी डिटेल्स आपको शेयर कर देता हूँ तब तक आप दर्द के लिए दवा के साथ साथ उनके हाथ की सिकाई भी करते रहेगेगा दर्द में काफी आराम भी लेगा, ओके? जी रोक्टर प्लीज आये माँ भी आजके दिन ये दर्द बदाश कर लीजे खल से हमेशा के लिए इस दर्द से चुटकारा दिलवा देंगे, डॉक्टर हिम्मत रखिये हाँ हाँ हमसे भी ना पूछे, आप हमारे साथे पैसे जुडा देंगे मतलब इससे और महंगा डॉक्टर नहीं मिला क्या? कीरती कीरती ये कैसी बाते कर रहे है तू? दीदू, ये हमारे हक के पैसे जो आप लोग ना इनके इतनी महंगे इलाज में खर्च कर रही है आपाजी ने ज्यादा हिस्सा क्या दे दिया आप लोग को दो मिनट भी नहीं लगरे पैसे खर्च करने में कीरती आप हमारे बहु पर इतना बड़ा इल्जाम कैसे लगा सकती है? रहें दीजा ममी, इन लोगों से बात करने का कोई फाइदा नहीं कबरदार जो मेरी मा के बारे में कुछ बोला तो इस परइबार को आपकी सर्वात है तो दे दीजे हमें आमारा हम और इस बात को यही खतम कीजी पिस्मत से टकराती, उलजी लकीरों को सुलजहाती शद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाईए शिमारू उमंग